Hey everyone, welcome to my channel Easy Solutions. This is your educator Pooja, faculty of Maths and Science. Guys, आज की क्लास में आप लोगों को क्या मिलने वाला है? आज की क्लास में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ बच्चों टेंथ CBSE बोर्ड का सिलेबस। वैसे तो गाइज आप लोगों को सबको पता है कि आपका कितना परसेंट सिलेबस रिड्यूस हो चुका है, आप सबने देख लिया होगा अभी तक तो। बट इस वीडियो से आपको क्या फ़ायदा होने वाला है गाइज, बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट्स आते हैं जहाँ मैं Unacademy Unacademy प्लेटफॉर्म पे जहाँ मैं टीच करती हूँ। गाइज अगर आप लोग भी मुझे अनअकैडमी पर ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैं आपको डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप लोग मुझे अनअकैडमी पर ज्वाइन ज़रूर करिएगा। वहाँ आपको maths और science का पूरा डिटेल्ड कोर्स मिलने वाला है। तो अनअकैडमी पर जहाँ मैं टीच करती हूँ वहाँ बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे कि कितना सिलेबस रिड्यूस हुआ है, कितने चैप्टर से कितने क्वेश्चन नहीं आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे, क्या पूरा चैप्टर रिमूव हो चुका है या फिर कुछ पार्ट्स रिमूव हुए हैं। तो इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको आज की क्लास में मिलने वाले हैं कि आपका कितना परसेंट सिलेबस रिड्यूस हुआ है, कौन कौन से टॉपिक या फिर कौन सा फुल चैप्टर आपका रिड्यूस हो चुका है। इस वीडियो में गाइज मैं सिर्फ maths और science की बात करने वाली हूँ। अगर आपको बाकी सब्जेक्ट्स के ऊपर भी सिलेबस की वीडियो चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, सो that मैं आपके लिए बाकी सब्जेक्ट्स का भी सिलेबस लेकर आ सकूँ आ सकूँ। ठीक है बच्चों, तो आपको मैं strategy भी एक बताने वाली हूँ बच्चों कि आप लोगों को किस तरीके से अपने maths और science में 90% यानी कि 90 प्लस 90 प्लस आपको maths और science में किस तरीके से सिक्योर करने हैं गाइज। मेरे साथ मेरे साथ आपको 90 प्लस मार्क्स सिक्योर करने हैं आपके maths एंड science के। ये किस तरीके से करेंगे बच्चों, इसकी पूरी strategy हम आज की वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। चलिए गाइज, सबसे पहली बात आपको ये पता होना चाहिए कि आपका कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स आपके एग्जाम में सिक्योर कर रहा है, वरना ऐसा हो जाता है कि जो आपका मैक्सिमम मार्क्स का चैप्टर एग्जाम में आ रहा है आप उसको इंपॉर्टेंस देने की बजाय रादर देन आप उस चैप्टर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हो जिस चैप्टर से आपके इतने क्वेश्चंस भी नहीं आने वाले और वो आपको थोड़ा सा टफ भी लग रहा है। कोई ऐसा चैप्टर जो आपको बहुत ज़्यादा टफ लग रहा है लेकिन आपको लग रहा है कि वो एग्जाम में नहीं आ सकता, तो बच्चों आप उसे छोड़िए और दूसरे चैप्टर की तरफ बढ़िए। एक चैप्टर पे अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करिए। हालांकि सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है, मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि आप एक चैप्टर करिए एक मत करिए, सारे चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं, बट ज़्यादा फोकस आपको किस चैप्टर पे करना है, जिस जिस चैप्टर से आपके मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसा अगर मैं आपको बताऊं, नंबर सिस्टम आपका सिक्स मार्क्स को सिक्योर कर रहा है, algebra twenty, coordinate geometry six, geometry fifteen, trigonometry twelve, mensuration ten, statistics and probability eleven. अब आप पूछेंगे कि नंबर सिस्टम के अंदर कौन कौन से चैप्टर आ जाते हैं। नंबर सिस्टम में आपका चैप्टर आता है बच्चों रियल नंबर, ठीक है। और अलजेब्रा में क्या क्या आ जाता है बच्चों, अलजेब्रा में आपका आ जाता है polynomials, pair of linear equation और और हाँ और अर्थमेटिक, ठीक है।
अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, एपी सीरीज बच्चों का फेवरेट चैप्टर, ये सारे आपके आ जाते हैं बच्चों किसके अंदर, अलजेब्रा के अंदर। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ना है। जियोमेट्री के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है, आपको सर्कल्स पढ़ना है, एरिया ऑफ सर्कल्स पढ़ना है, आपको ट्रायंगल पढ़ना है। ये सारी चीजें आपको किसके अंदर पढ़नी है बच्चों, ये सारी चीजें आपको जियोमेट्री के अंदर पढ़नी है। ट्रिग्नोमेट्री में आपको क्या करना है बच्चों, आपको ट्रिग्नोमेट्री करनी है एंड एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री करनी है। ये दो चैप्टर आपको ट्रिग्नोमेट्री में करने हैं। मेंसुरेशन में आपका क्या क्या आ जाता है बच्चे, एरिया, वॉल्यूम, ये आपके आ जाते हैं मेंसुरेशन के अंदर। और प्रोबेबिलिटी और, अ, स्टैटिस्टिक्स का आपको पता ही है इसके अंदर क्या क्या आ रहा है आपका, ठीक है। तो चलिए बच्चों, आपको पहले ये पता चल चुका है कि आपका कौन सा चैप्टर आपके कितने मार्क्स सिक्योर कर रहा है। मैं बात करती हूँ कि आपको क्या strategy रखनी है, किस तरीके से आपको maths की तैयारी करनी है। तो बच्चों मैं आपको पहले बताती हूँ कि मेरी, अ, क्या strategy है आप लोगों के लिए। गाइस मैं आप लोगों के लिए लॉन्च करने वाली हूँ एक क्रैश कोर्स maths और science का, जिसके अंदर मैं आपको गाइस तीन महीने में, थ-, थ्री मंथ्स का मैं आप लोगों से टाइम चाहती हूँ। तीन महीने, तीन महीने में क्या करेंगे बच्चों, हम डिटेल कोर्स नहीं करने वाले। तीन महीने में हम क्या करेंगे बच्चों, तीन महीने में हम ऐसा कुछ करने वाले हैं जिससे आपके क्या हो, मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर हो। गाइज इंपॉर्टेंट नोट्स मैं आप लोगों को करवाने वाली हूँ, ठीक है। सिर्फ हम क्या करने वाले हैं, हम इंपॉर्टेंट नोट्स करने वाले हैं, ओके बच्चों। बाकी जो आपको डिटेल कोर्स करना है वो आप कहाँ से कर सकते हैं गाइज, आप लोग उसके लिए मुझे Unacademy पर डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। आपको वहाँ भी फ्री ऑफ कॉस्ट मेरी सारी क्लासेस मिल जाएंगी, बिना किसी कॉस्ट के फ्री क्लासेस चलती है मेरी Unacademy पे, तो आप लोग मुझे वहाँ पर डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको यूट्यूब पर भी मेरी काफ़ी सारी क्लासेस मिल जाएंगी। आने वाले टाइम में मैं आप लोगों के लिए एक क्रैश कोर्स तो लेकर आने ही वाली हूँ, जिसके अंदर आपको क्या होगा, थ्री मंथ्स के अंदर मैं आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट करवाने का पूरा ट्राई करने वाली हूँ। इंपॉर्टेंट नोट्स आपको मिलने वाले हैं क्रैश कोर्स के अंदर। जिन बच्चों ने अपना सिलेबस कंप्लीट करवा चुका है उनकी प्रैक्टिस होने वाली है, जिन बच्चों का सिलेबस नहीं हुआ है वो भी काफ़ी कुछ सीख के जाने वाले हैं। तो मेक श्योर गाइस कि आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, सो that जब भी मैं अपना न्यू कोर्स लेकर आऊँ तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है बच्चों। तो मेक श्योर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो, और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताइए बच्चों। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन है, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करिए सो that मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर लाइव क्लासेस भी लेकर आ सकूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं आप लोगों के लिए लाइव क्लासेस भी, अ, यूट्यूब पे कंडक्ट करवाऊँ तो गाइस जल्दी जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए बच्चों, और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ। ओके बच्चों, तो अब हम बात करते हैं कि आपका कौन-कौन से आपके चैप्टर, कौन-कौन सा टॉपिक आपके सिलेबस से रिमूव हो चुका है। मैथमेटिक्स की पहले बात करते हैं। पॉलिनोमियल्स, पॉलिनोमियल से क्या रिमूव हो चुका है बच्चे, स्टेटमेंट और सिंपल प्रॉब्लम्स आपकी रिमूव हो चुकी हैं। सिंपल प्रॉब्लम को आप क्या बोलोगे बच्चे, जो डिवीजन एल्गोरिथम था, जो आपके डिवीजन वाले क्वेश्चन थे, जैसे कि अगर आपको बताना था कि एक्स स्क्वायर प्लस एक्स को डिवाइड करिए आप x cube plus x plus one, ऐसा कुछ, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आपके क्या हो चुके हैं, रिमूव हो चुके हैं।
ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएंगे। रिमाइंडर थ्योरम, बच्चों को बहुत दिक्कत होती थी इसको करने में, रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम कैसे की जाए, तो ये भी आपके सिलेबस से बच्चों रिमूव हो चुका है, रिमाइंडर थ्योरम आपके सिलेबस में नहीं है। दूसरा हम बात करते हैं पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन के अंदर आपका क्या रिमूव हुआ है। तो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस के अंदर बच्चों का बिल्कुल मतलब एनिमी वाला अगर बात करें ना तो वैसे वाला जो मेथड था ना, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड, बच्चे इस मेथड से कोसों दूर भागते थे। तो ये वाला बच्चों आपके लिए गुड न्यूज के ये वाला आपके सिलेबस से क्या हो चुका है, पूरे तरीके से रिमूव हो चुका है। अब बच्चों आपको इसके अंदर लगता है आपका प्यारा दोस्त एलिमिनेशन, एलिमिनेशन बच्चों का होता है सबसे प्यारा दोस्त, सबसे एकदम सबसे अच्छा ही बच्चों को यही लगता है कि बस एलिमिनेशन आ जाए एग्जाम में और तो कुछ आए ना। तो बच्चों आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है कि आपके सिलेबस में सिर्फ दो ही मेथड अभी बचे हैं, एलिमिनेशन और सब्सटीट्यूशन, दो ही आपके मेथड अभी बचे हैं। सब्सटीट्यूशन भी I don't think कि इतना ज़्यादा डिफिकल्ट रहेगा आप लोगों के लिए, बट फिर भी अगर सब्सटीट्यूशन एग्जाम में ना दिया हो तो आप डायरेक्ट एलिमिनेशन मेथड लगा के आप पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस के क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। अगेन गाइज अगर आपको इसके डिटेल कोर्स चाहिए तो आप लोग मुझे Unacademy पर ज्वाइन करिएगा, वहां पर आपको इसकी रिकॉर्डेड सारी क्लासेस मिल जाएंगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आप लोगों को क्या करना है, Unacademy पर जाके आप लोगों को मुझे फॉलो करना है, सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, so you can follow me on Unacademy. चलिए बच्चों नेक्स्ट हम बात करते हैं रियल नंबर। रियल नंबर में क्या है आपका रिमूव हो चुका है बच्चे, रियल नंबर में आपके रिमूव हो चुका है यूक्लिड डिवीजन लेमा। ये वाला मेथड भी बच्चों को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं था तो ये भी आपके सिलेबस से रिमूव हो चुका है बच्चों। इस बार सबसे बेस्ट चीज़ पता है क्या हुई है, सबसे अच्छा चीज़ आप लोगों को लॉकडाउन का सबसे अच्छा फायदा हुआ है बच्चों कि आप लोगों का काफ़ी काफ़ी सिलेबस ऐसा रिमूव हो चुका है जो बच्चों का दुश्मन था, बच्चों का मतलब बिल्कुल पसंदीदा कुछ आपके नहीं थे ना जो टॉपिक्स, वो रिमूव हो चुके हैं बच्चों। तो ये आप लोगों के लिए एक बहुत बहुत ही अच्छा मौका है बच्चों, आप बहुत अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकते हो। maths में 90 प्लस मार्क्स लाना आप लोगों के लिए अब कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं रह जाती है जब आपका इतना ज़्यादा सिलेबस रिमूव हो चुका है। ठीक है बच्चों, तो इस साल आपके पास बहुत अच्छा मौका है, आप अपने मार्क्स सिक्योर करिए, अपनी रैंक सिक्योर करिए और आप टेंथ में आप टॉप करके अपने पेरेंट्स को एकदम खुश कर सकते हैं बच्चों। आपके पास बहुत अच्छा मौका है। ठीक है बच्चों, आपकी इस मेहनत में आपका मैं ज़रूर साथ देने वाली हूँ। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, तो आपको जो आप बोलेंगे ना, जिस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए उस टॉपिक पर मैं वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। आपको क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है बच्चों, और कमेंट कर देना है। ठीक है, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आप लोगों के लिए डेफिनेटली टॉपिक्स के ऊपर वीडियो लेकर आऊंगी, जिस टॉपिक पर आप चाहेंगे उस टॉपिक पर definitely. Quadratic equation, quadratic equation में क्या रिमूव हुआ है बच्चे, situational problems based on equation. कौन सी प्रॉब्लम? अब इसके अंदर बच्चों को लगता है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन ही रिमूव हो चुके हैं। ऐसा नहीं है बच्चों, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपके सिचुएशनल प्रॉब्लम वाले जो क्वेश्चन थे वो रिमूव हुए हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आपके रिमूव नहीं हुए हैं बच्चों। सिचुएशनल प्रॉब्लम that means अगर आपको सिचुएशन दी जाती है कि इस तरीके की अगर सिचुएशन है तो क्या उसका सॉल्यूशन होगा, तो वो सिचुएशनल प्रॉब्लम्स आपके रिमूव हुई है बच्चों, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन रिमूव नहीं हुए हैं। तो आप लोग ये मत सोचिए कि आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन और अर्थमेटिक में भी, अर्थमेटिक में दे रखा है application in solving daily life problems based on the sum of n terms. तो इसमें बच्चों को क्या लगता है, इन दोनों चैप्टर के अंदर बच्चों को लगता है कि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन ही रिमूव हो चुके हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बच्चों को लगता है रिमूव हो चुके हैं, बट ऐसा नहीं है बच्चों। अगेन मैं बोल रही हूँ, स्टेटमेंट वाले रिमूव नहीं हुए हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन एग्जाम में आएँगे। कुछ टॉपिक्स आपके रिमूव हुए हैं, कुछ प्रॉब्लम्स आपके रिमूव हो चुकी हैं। ओके बच्चों, चलिए the next is coordinate geometry. Coordinate geometry में क्या रिमूव हुआ है? एरिया ऑफ ट्रायंगल, जिसके तो बच्चे फॉर्मूले से ही दूर भागते थे कि फॉर्मूला ही अटपटा सा लगता था ना बच्चों को, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल बच्चों रिमूव हो चुका है आपके सिलेबस से। ट्रायंगल्स, ट्रायंगल्स बच्चों क्या क्या रिमूव हो चुका है आपके ट्रायंगल्स में? Proof of following theorems are deleted. कुछ दो ये थ्योरम्स है ना, जो ये वाली जो थ्यो-, दो थ्योरम्स है ना, इन थ्योरम्स का क्या है, प्रूफ आपके सिलेबस में नहीं है। तो सिर्फ थ्योरम्स का प्रूफ आपके सिलेबस में नहीं है, बाकी क्वेश्चंस आपके सिलेबस में डेफिनेटली आएँगे। ठीक है बच्चों, तो बच्चों को ये लग रहा होगा अगर के थ्योरम्स के बेस पे जो क्वेश्चंस है वो भी रिमूव हो चुके हैं, तो नहीं बच्चों, इन थ्योरम्स के बेस पे जो आपके क्वेश्चंस आएँगे वो रिमूव नहीं हुए हैं। सिर्फ क्या रिमूव हुआ है बच्चों, प्रूफ रिमूव हुआ है इस थ्योरम का। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है बच्चों, सर्किल। सर्किल के अंदर कोई भी, अ, डिलीट, डिलीट नहीं हुआ है कोई भी पोर्शन, तो सर्किल आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। कंस्ट्रक्शंस के अंदर क्या रिमूव हुआ है, construction of a triangle similar to the given triangle. Similar triangle का क्या हो चुका है, कंस्ट्रक्शन आपके सिलेबस से रिमूव हो चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्री, जो बच्चों को बिल्कुल पसंद नहीं आता चैप्टर, उसके अंदर क्या रिमूव हुआ है, motivate the ratios whichever are defined at 0 और 90 डिग्री। 0 और 90 डिग्री पे जो आपको क्वेश्चंस दिए जाते थे वो आपके सिलेबस से रिमूव हो चुके हैं। सरफेस एरिया, अब क्या है आपके सिर्फ एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में आपके सिर्फ 30 डिग्री और 45 डिग्री और 60 डिग्री, तीन ही एंगल के क्वेश्चन आएँगे। 0 और 90 डिग्री के क्वेश्चन आपके सिलेबस से बच्चों रिमूव हो चुके हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं surface area and volumes. Surface area और वॉल्यूम में क्या रिमूव हुआ है बच्चे, frustum of cone. Frustum of cone आपके सिलेबस में नहीं है बच्चे, तो आपको फ्रस्टम ऑफ कॉन नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है cube, cuboid, cylinder, cone and sphere, ये पढ़ना है आपको। इतना इजी रहता है ना ये, तो बहुत इजी चैप्टर है बच्चों ये मेंसुरेशन। इसके अंदर क्या है, सिर्फ फॉर्मूलाज हैं, हमें सिर्फ फॉर्मूला पे वर्क करना है, बाकी तो सब अपने आप हो ही जाता है। आगे हम बात करें कि, अ, स्टैटिस्टिक्स में आपका क्या रिमूव हुआ है, तो स्टैटिस्टिक्स में आपका रिमूव हुआ है बच्चे step deviation method, mean find करने का, सीएफ जब हम फाइंड करते हैं ना, मीन सीएफ, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, तो st-, step deviation method से जब हम उसको, अ, फाइंड आउट करते हैं ना मीन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को, तो वो आपके सिलेबस पे बच्चों रिमूव हो चुका है।
सो नेक्स्ट नेक्स्ट हम चलते हैं बच्चों, ये हो चुका है आपका maths का सिलेबस कंप्लीट। अब बच्चों अगर आपको किसी भी तरीके के डाउट्स हो ना, अगर आपको लग रहा है कि मैंने कुछ गलत बताया या फिर आपको कोई भी डाउट है कि कौन से टाइप के क्वेश्चन रिमूव हुए, कौन से टाइप के नहीं हुए, तो उसके ऊपर अगर आपको चाहिए ना कि आपको थोड़ा सा और डिटेल में बताया जाए तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना बच्चों, मैं आपको कमेंट में ही रिप्लाई दे दूंगी। अगर आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट रहा तो कमेंट्स में आपको डेफिनेटली रिप्लाई मिलेगा, आप कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों science पे। अब आते हैं हम science के ऊपर। science का एग्जाम आपका कितने नंबर का होता है बच्चों? science का एग्जाम आपका रहेगा 80 मार्क्स का। चलिए, केमिकल सब्सटेंस और नेचुरल बिहेवियर कितने नंबर का रहेगा बच्चे? 25। वर्ल्ड ऑफ लिविंग के अंदर आपका कौन कौन सा चैप्टर आ जाता है बच्चे? बायो के चैप्टर आ जाते हैं, इसके अंदर कितने नंबर का रहेगा? 23। नेचुरल फिनोमिना फिजिक्स कितने नंबर की आएगी बच्चों? 12। अफेक्ट ऑफ करंट कितने नंबर का आएगा? 13। और नेचुरल रिसोर्सेज कितने नंबर का रहेगा? 7। बच्चों नेचुरल रिसोर्सेज तो आपका काफी हद तक डिलीट ही हो चुका है पोर्शन। चलिए देखते हैं कि आ, कितने नंबर का चैप्टर कौन सा रहेगा। अब आपको जैसे कि मार्क्स देख के समझ में आ गया है कि आपका सबसे ज़्यादा नंबर कौन लेने वाला है। सबसे ज़्यादा नंबर आपके लेने वाले हैं केमिस्ट्री। केमिस्ट्री करनी पड़ेगी बच्चों आपको, केमिस्ट्री आपके मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर कर रही है, तो मेक श्योर आप अपनी केमिस्ट्री को स्ट्रॉन्ग करिए। केमिस्ट्री में आपके मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर हो रहे हैं बच्चों। और इसमें भी सबसे ज़्यादा अगर मैं बात करूँ कि कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे तो वो आते हैं बच्चों केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शन। इस चैप्टर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं बच्चों, तो इस चैप्टर को आपको बिल्कुल स्ट्रॉन्ग कर लेना है, एकदम इसके सारे पीवाईक्यूज लगा लेने हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कि कौन से सिलेबस में कौन सा चैप्टर रिमूव है। मेटल एंड नॉन मेटल्स, बच्चों केमिस्ट्री में कुछ ज़्यादा रिमूव तो नहीं हुआ है। बेसिक मेटलर्जिकल जो प्रोसेस थी ना कोरोजन और इस प्रिवेंशन की, वो ही रिमूव हुआ है। बाकी मेटल्स और नॉन मेटल्स में आपका कुछ रिमूव हुआ नहीं है। एसिड और बेस में भी कुछ रिमूव नहीं हुआ। केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन की बात करें तो उसमें भी कुछ खास रिमूव नहीं हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कार्बन कंपाउंड्स। कार्बन कंपाउंड्स में क्या रिमूव हुआ है बच्चे आपके? Nomenclature, functional group, difference between saturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbon, chemical properties, ethanol, ethanoic acid, soap, detergent, सब कुछ आपके सिलेबस में से रिमूव हो चुका है बच्चे। तो कार्बन कंपाउंड काफी हद तक रिमूव हो चुका है, बहुत कुछ ही इसके जो टॉपिक्स हैं वो एग्जाम में रहेंगे आपके। तो काफी आपको इससे रिलीफ मिलना चाहिए कि जो ज्यादा मुश्किल मुझे लग रहा था ना कि कार्बन एंड कंपाउंड में जो मुश्किल रहता है टॉपिक्स, वो सारे टॉपिक्स आपके सिलेबस से रिमूव हो चुके हैं। तो it gives so relief, बहुत रिलीफ मिलेगा आपको ये देख के। नेक्स्ट हम बात करें कंट्रोल और coordination in animals and plants. तो बच्चों ये तो होल चैप्टर ही रिमूव हो चुका है, ये तो पूरा का पूरा ही आपके चैप्टर में नहीं है। हेरिडिटी और इवोल्यूशन, इसके अंदर क्या हुआ बच्चे? बेसिक कंसेप्ट्स ऑफ इवोल्यूशन, सिर्फ बेसिक कंसेप्ट्स आपके सिलेबस से रिमूव हो चुके हैं।
Human eye and colourful world, बच्चे बहुत बोलते हैं मुझे कि मैम ह्यूमन आई तो सिलेबस में है ही नहीं, ह्यूमन आई तो डिलीट हो चुका है। बच्चों नहीं हुआ है ह्यूमन आई डिलीट। आप लोग मुझे जो अनअकैडमी पर बार बार मैसेजेस करते हैं ना कि मैम ह्यूमन आई मत करवाइए मत करवाइए, नहीं बच्चों ह्यूमन आई पूरे तरीके से डिलीट नहीं हुआ है। एक बार देखिए, functioning of a lens in human eye, defects of vision and their corrections, applications of a spherical mirror and lenses, ये टॉपिक्स आपके रिमूव हुए हैं बच्चे। आप ये बोल सकते हो कि आई वाला चैप्टर जो आपका था ना उसमें से मैक्सिमम चीजें रिमूव हो चुकी है, बट फुल चैप्टर रिमूव नहीं हुआ है बच्चों, ये आपका वहम है, फुल चैप्टर आएगा, ठीक है। तो करना है हमें ये वाला चैप्टर अभी। नेक्स्ट देखिए मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट्स, इसके अंदर क्या डिलीट हुआ है बच्चे आपका इलेक्ट्रिक जनरेटर और direct current, alternating current frequency and advantage of AC and DC, domestic electric circuits, ये सारी चीजें आपके सिलेबस से रिमूव हो चुके हैं। इलेक्ट्रिक मोटर भी आपके सिलेबस में आई गेस नहीं है। सोर्स ऑफ एनर्जी बच्चों अगेन होल चैप्टर रिलीज, इसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि ये चैप्टर बच्चों के मार्क्स सिक्योर करता है, तो ये वाला चैप्टर तो रिमूव नहीं होना चाहिए था क्योंकि इजी चैप्टर है, मार्क्स देके जाता है आपको, बट ठीक है रिमूव हो चुका है तो आपका तो एक चैप्टर कम हो चुका है बच्चों। नेक्स्ट हम बात करते हैं मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज। इसके अंदर क्या है बच्चों, देखो this chapter is to be prepared only for internal assessment, it will not be assessed in the annual board examination. तो ये वाला जो चैप्टर है वो भी आपका सिर्फ इंटरनल असेसमेंट के लिए तैयार किया जाएगा, आपके एग्जाम में इस चैप्टर से कुछ भी नहीं आने वाला, ठीक है बच्चों। तो आई होप बच्चों आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ गई होंगी कि आपका कितना परसेंट सिलेबस रिमूव हुआ है, कितना परसेंट बचा है, क्या आपकी strategy रहने वाली है, किस तरीके से हम सारे चैप्टर्स को कवर अप करने वाले हैं। तो बच्चों अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका कोर्स लेकर आऊँ, डिटेल कोर्स, क्रैश कोर्स, जो भी आप चाहते हैं, पीवाईक्यूज लेकर आऊँ, तो आप लोग बच्चों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, मेरे चैनल को कर देना है सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन आइकन को कर देना है प्रेस, ठीक है बच्चों। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए ये वीडियो कितनी ज़्यादा हेल्पफुल थी। ओके गाइस, और बाकी आपको सारी डिटेल्स कहाँ मिलने वाली है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग मुझे वहाँ पर भी ज़रूर ज्वाइन करिएगा, टेलीग्राम पर, अनअकैडमी पर आपको सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके बच्चों, bye bye guys, thank you so much, I hope you like the video, bye bye guys.